नमस्कार, मैं मृत्युंजय राय एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ScaleUp IAS पे। प्यारे बच्चों, अब सिर्फ एक महीना बचा है बिहार लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में। उत्तर प्रदेश में थोड़ी सी उहापोह की स्थिति है अभी, लेकिन बिहार में मुझे लगता है कि क्लियर ही है, एग्जाम करा लेंगे वो लोग दिसंबर में, जो तारीखें उन्होंने बताई हैं दिसंबर मिड में। तो अब कई बार होता है कि सर एक महीना बचा है, बच्चों के हाथ पैर फूल रहे हैं, बच्चे बहुत परेशान हैं कि सर क्या करें, कैसे करें, कैसे करें कि सिलेक्शन हमारा हो जाए, क्या ऐसा करना चाहिए। तो देखो यार, अब एक महीने में आपको अंतिम एक महीने में क्या करना चाहिए, मैं ऑडियो में ज़्यादा कंफर्टेबल था, मुझे लगा ये आपसे बातचीत किया जाए। तो सबसे पहले ना आप पैटर्न और सिलेबस को समझिए। सिलेबस एक बार फिर से उठा करके देखिए कि सिलेबस में क्या-क्या लिखा है। सिलेबस में जो जो चीज़ें लिखी हुई है उन चीज़ों पर बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहिए, उन चीज़ों पर फोकस कीजिए, क्योंकि सवाल वही से आएगा जो आपको सिलेबस में डिफाइन किया गया है। ठीक है, सिलेबस को समझने के बाद आपके पास जो अगला काम है वो ये है कि एक बार आप पिछले साल का पेपर देखिए। अगर आप अब तक के पेपर देखेंगे तो सिर्फ आपको एक ही पेपर दिखाई देगा जो टफ था, वह है पिछला वाला, वह है sixty ninth BPSC. Sixty ninth BPSC के पेपर ने, उनहत्तरवीं bpsc के पेपर ने ये बता दिया था कि देखो अब राह आसान होने वाली नहीं है, अब रास्ते थोड़े मुश्किल होंगे, तो तैयार रहिए। अब रास्ते अगर मुश्किल होंगे तो होंगे यार, उसमें सोचना क्या है, उसमें क्यों डरें। अब उसने बता दिया कि हाँ भाई थोड़े से कॉन्सेप्चुअल सवाल होंगे, तो अब तक जो बच्चे फैक्ट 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 पढ़ रहे थे वो थोड़ा कॉन्सेप्ट की तरफ भी क्या कीजिए, मूव कीजिए। अब जब आप कॉन्सेप्ट की तरफ मूव कर लेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कॉन्सेप्ट की तरफ मूव कर लेने के बाद जो है आपको क्या करना है, तो थोड़ा सा उस पैटर्न पे एमसीक्यू सॉल्व करना है। एक बार देखो यार, समझ लो इस बात को बहुत अच्छे से कि आपकी लगातार कोशिशों का, लगातार की जाने वाली मेहनत का, लगातार प्रैक्टिस का इस दुनिया में कोई मुकाबला नहीं, कोई तोड़ नहीं है आपकी प्रैक्टिस का। तो अब आपको मैं बार-बार कह रहा था कि यार अब समय बचा है कि आप सब कुछ छोड़ करके केवल एक काम पे फोकस कीजिए। क्या? तो मैक्सिमम प्रैक्टिस पे फोकस कीजिए। दूसरा, अगर आप 12-13 घंटे नहीं पढ़ रहे तो छोड़ दीजिए तैयारी।
अगर आप तैयारी सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि मैं घर वालों को बता सकूं, मैं मोहल्ले वालों को बता सकूं, बड़ा कूल लगता है, फैशन है कि भाई क्या कर रहे हैं, तो bpsc दे रहा है। और कुछ लोग तो इसलिए भी कर रहे हैं, खासतौर पर हमारे यहाँ बिहार में ट्रेंड है कि bpsc कर रहा हो, लड़का है चाहे हो चाहे लड़की हो, ब्याह हो जाएगा। तो अगर इसको कहते हैं ना बेहुती झोला टांगा गया है, तो अगर आप बेहुती झोला टांग के घूम रहे हैं तो बेहुती झोला टांगने से bpsc का प्री नहीं होने वाला है। 2035 सीटें आज़ादी के बाद किसी सिविल सेवा में इतनी ज़्यादा सीटें पहली बार आई हैं। और अगर अभी भी आप जागरूक नहीं हैं, अगर आप अपने लिए 12 घंटे दिन के नहीं निकाल सकते, 24 घंटों में 12 घंटे आपके, उस 12 घंटे में आपको खाना है, खेलना है, सोना है कि आपको आपके मोहल्ले में आग लगाना है, वो आप जाने। लगा दो आग अपने मोहल्ले में, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तुम जानो तुम्हारा मोहल्ला जाने, लेकिन बचे हुए 12 घंटों में केवल पढ़ना होगा। बचे हुए 12 घंटों में केवल और केवल पढ़ना ही होगा, तब जाकर के bpsc क्वालिफाई हो। अब एक महीना बचा है, इस एक महीने में 5 से 6 घंटे लगातार प्रैक्टिस कीजिए। देखो, प्रैक्टिस में मैं बल इसलिए दे रहा हूं कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो उससे आपको समझ में आएगा कि आपकी कमी क्या है। आपने बहुत सारी थ्योरी पढ़ ली, आप पिछले एक डेढ़ दो साल से 3 साल से तैयारी कर रहे होंगे या पिछले 8-9 महीने से तैयारी कर रहे होंगे, तो बहुत सारी थ्योरी पढ़ी है। अब उस थ्योरी का प्रैक्टिकल करने का टाइम आया है और प्रैक्टिकल से ही यानी प्रैक्टिस से ही आपको समझ में आएगा कि समस्या कहाँ है, क्या आपको कमी कहाँ है, क्या कमजोर है। तो टॉपिक वाइज एमसीक्यू सॉल्व कीजिए। और कहीं ना मिल रहा हो तो मैं बार-बार कहता हूं और डंके की चोट पे कहता हूं, 199 रुपए में स्केल अप प्रेप ऐप पे आपको 35,000 एमसीक्यू, जिसमें पीवाईक्यू है, जिसमें एमसीक्यू है, जिसमें टफ लेवल के भी एमसीक्यू शामिल हैं, जिसमें रीजन असर्शन वाले सवाल हैं, जिसमें मैच द कॉलम्स वाले सवाल हैं, भर भर के हैं। आप उसको सॉल्व कीजिए। आपको उसका डेमो देखना है तो हमारे ऐप पे एक सेक्शन है फ्री कंटेंट, उपहार, उपहार सेक्शन पे जाइए और जाकर के उसका आप डेमो देखिए। और उपहार सेक्शन में कुछ नहीं तो कम से कम 14-15 जो है वो अपलोडेड होगा एमसीक्यू का टॉपिक। आप जाइए और हर क्विज में किसी में 60, किसी में 70, किसी में 150, किसी में 200, किसी में 250, ऐसे करके वहां पर जो है क्विजेज अवेलेबल है, तो उस सेक्शन में जाकर के उसको सॉल्व कर जाइए। पहला। दूसरा ये कि जब आप ये कर रहे होंगे, जब आप इतना सॉल्व कर रहे होंगे क्विज को, तो कुछ गलतियां होंगी तो उसका एक्सप्लेनेशन पढ़िए, वहां दिया हुआ है। एक टेस्ट अभी भी समय है, एक महीना एक टेस्ट रोज लगाइए, डेली एक टेस्ट। हम लोगों ने 70 टेस्ट कराए, एक टेस्ट रोज कीजिए, एक डेली। देखिए कि कमी कहाँ है, कहाँ नंबर घट गया, कहाँ नंबर नहीं आया। और फिर जो बचा हुआ आपका समय है, यानी एक सवाल आपने एक पेपर लगाया, 2 घंटे गए, आपने लगभग 500 हजार सवाल पढ़े, दो ढाई घंटे इसमें गए, तो 4-5 घंटे इधर चले गए। जो बचा हुआ 6-7 घंटा है उस पे उन गलतियों पे काम कीजिए, लिखिए। जो आता है वो तो आपको एग्जाम में भी आएगा, लेकिन जो नहीं आता है उस पर फोकस कीजिए। दूसरा क्या है, करंट अफेयर्स पे थोड़ा सा फोकस कीजिए। करंट अफेयर्स के लिए लगातार हम लोग एमसीक्यू भी चला रहे हैं, लगातार करंट अफेयर्स के लिए काम किया जा रहा है। तो करंट अफेयर्स पर अपनी पकड़ बनाइए कि कैसे सवाल करंट अफेयर्स पे आते हैं। बिहार में हमने पूरा बिहार का सीरीज लॉन्च किया है जिसमें वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट पढ़ाया जा चुका है, जीआई टैग हो गया, उद्योग हो गया, खनिज हो गया, और बहुत सारी चीजें भी, बिहार के मेले, बिहार में जो पर्सनालिटीज हैं, वहां से बहुत सारे सवाल अभी आने बाकी हैं, अभी सवाल होना बाकी है, वो पढ़ाया जाना बाकी है। एक बार उसको देखिए, बहुत छोटे छोटे वीडियोस बनाए जा रहे हैं, 12 मिनट, 10 मिनट, 5 मिनट, 7 मिनट, उन वीडियोस को पढ़िए और लगातार उस पर स्ट्रिक्ट रहिए। अपना टाइम टेबल बनाइए और उस टाइम टेबल को बहुत कठोरता से फॉलो अप कीजिए। दूसरा क्या करते हैं आप लोग गलती, कि आपने सवाल को बड़ी जल्दीबाजी में पढ़ते। देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ तो आप टेस्ट दीजिए, एमसीक्यू लगाइए। जो एग्जामिनेशन में कई बार बच्चा क्या करता है ना कि लगातार सिली मिस्टेक्स, ह्यूमन एरर्स करता है, और ह्यूमन एरर से सिली मिस्टेक में वह जो है 6 से 7 सवाल गलत कर देता है, केवल और केवल किसमें, बेवकूफी में 6 से 7 सवाल। क्यों पता नहीं, किस सपने में था, किस नींद में था, किस बेहोशी में था और पेपर सॉल्व किया। एक तो बड़ा प्रेशर होता है एग्जामिनेशन हॉल में, मैं इस बात को समझता हूं। तो उस प्रेशर में आकर के आपको पेपर नहीं देना है, और उस प्रेशर को अगर रिलीज करना है, कम करना है, तो अभी प्रैक्टिस कीजिए। आपको समझ में आएगा कि कैसे क्वेश्चन में लिखा कुछ और होता है और आपको दिखाई कुछ और देता है। तो इत्मीनान से सवाल पढ़िए। कई बार थोड़ा स्मार्ट गेसिंग भी करना आपको आना चाहिए, और ये स्मार्ट गेसिंग, एलिमिनेशन मेथड वगैरह भी पीसीएस एग्जाम्स में बहुत फ्रिक्वेंटली यूज होता है। तो ये सब आपको जो है मिलेगा कैसे, तब आपको मिलेगा ये सब। ये जो सारे छोटे-छोटे हथियार हैं जो बड़े काम के हैं, जो आपको 7 से 8 नंबर अनायास दिला देंगे, या वो 8-10 नंबर जो आपके गलत हो रहे थे, कट रहे थे, उसको बचा लेंगे केवल और केवल प्रैक्टिस से। तो स्मार्ट गेसिंग आपको सिखा देगा।
आप सिली मिस्टेक्स नहीं करेंगे, आप अपनी कमियां जान जाएंगे। और लगातार अगर 30 दिन आपने अपना डायग्नोसिस किया है, अपने क्वेश्चन पेपर का पोस्टमार्टम किया है, तो आपकी सारी कमियां आपको पता है, उन कमियों की लिस्ट बनाकर उसको लाइन से रिमूव करते जाइए, इरिडिकेट करते जाइए। दूसरा क्या है कि अपने स्वास्थ्य पर बहुत ध्यान दीजिए। इस समय सीजन चेंज हो रहा है, सर्दियां दस्तक दे रही हैं, तो बहुत हीरो बनने की जरूरत नहीं है। कपड़े वगैरह पहन के रखिए, मच्छर बहुत है, डेंगू का प्रकोप वगैरह भी चल रहा है, तो अपने आप को बचा के रखिए। इस समय आप बीमार होना अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। बाहर का खाना बिल्कुल बंद कर दीजिए। अगर आप बहुत बाहर के खाने के हैबिचुअल हैं, आदी हैं, तो थोड़ा कंट्रोल कीजिए यार। ये तैयारी है ना, ये बड़ा संयमित जीवन अब मैं आपको रहना सिखाएगा। तो अपने शारीरिक स्वास्थ्य का बहुत ध्यान दें, मानसिक स्वास्थ्य का भी ध्यान दें। 12 घंटे का मतलब ये नहीं कि लगातार सुबह बैठ गए और रात तक पढ़ रहे हैं, नहीं। 12 घंटे का मतलब ये है कि अपनी टाइम टेबल को दो-दो घंटों में डिवाइड कीजिए और बीच में 10 मिनट, 12 मिनट, 15 मिनट का ब्रेक लीजिए। जो आपको पसंद हो उस 15 मिनट में कुछ मत कीजिए। मुझे अच्छे से भी याद था, जब हम लोग जब पढ़ते थे ना, तो उसी टेबल पे सर रख के सो जाते थे। टेबल चेयर पे बैठ के पढ़िए। आप लोग कैसे पढ़ते हैं? बिस्तर पे एकदम फैल जाएंगे और बैठ के पढ़ेंगे, बिस्तर पे फैल के पढ़ेंगे। यार ये फैल के पढ़ाई नहीं होती है। पढ़ाई के लिए टेबल चेयर लगाइए अपने कमरे में और टेबल चेयर पे बैठ करके पढ़िए, ठीक है। तो बीच बीच में ब्रेक दीजिए अपने आप, ठीक। तो और क्या कीजिए उसके बाद जो है, केवल रिवीजन को प्राथमिकता दीजिए। बहुत सारा बार, बहुत बार रिवीजन, बहुत बार प्रैक्टिस। तो बेटा एक ही तरीका है इस समय, रिवीजन, रिवीजन और revision is equal to selection. Revision कीजिए, टेस्ट दीजिए, रिवीजन कीजिए, टेस्ट दीजिए, रिवीजन कीजिए, टेस्ट दीजिए। बस इसी प्रक्रिया को एक महीना फॉलो कीजिए। 70वीं bpsc में आपको प्रीलिम्स क्वालिफाई करने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। ये बाहुबली का वादा है। हम फिर मिलेंगे कुछ नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।